नमस्ते दोस्तों, मैं ASHISH MAURYA। दोस्तों, आज हमारे पास John Deere 5036D tractor आया हुआ है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर का इंजन ऑयल बदलना है, तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि इंजन ऑयल कैसे बदला जाता है। और दोस्तों, आप इस वीडियो के माध्यम से अपने ट्रैक्टर का सर्विस खुद घर पर ही कर सकते हैं। तो आप वीडियो पर बने रहें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूं कि आप अपने से Engine oil service कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ जो इंजन है, इंजन के सबसे नीचे वाले भाग में चेम्बर लगा रहता है। तो सबसे पहले इसी चेम्बर के बोल्ट को खोलेंगे। तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं इंजन के नीचे ये बोल्ट लगा हुआ है, इसी बोल्ट को हमें खोलना है। दोस्तों, ये 16 नंबर का टूल से, इसी 16 नंबर के टूल से इस बोल्ट को खोलना है। तो यहाँ ऐसे हम इस बोल्ट को खोलेंगे। बोल्ट को लूज करने के बाद बोल्ट को पूरा हम खोल देंगे। तो यहाँ से ऐसे इंजन ऑयल पूरा निकल जाएगा। तो ऐसे हमें इंजन ऑयल को पूरा निकाल लेना है। उसके बाद दोस्तों हम और बाकी काम करते हैं। और दोस्तों, यहाँ आगे एयर फिल्टर लगा होता है, तो इस एयर फिल्टर को ऐसे निकाल लेना है। इसे हवा कंप्रेसर से साफ करवा देंगे। और ये अंदर एक छोटा वाला लगा रहता है। अब दोस्तों हम इसके डीजल फिल्टर खोलेंगे। तो यहाँ ये इसका डीजल फिल्टर लगा हुआ है। 13 नंबर टूल से दोनों बोल्ट को खोल लेंगे। ऐसे हमें बोल्ट को खोल के फिल्टर को निकालना है। तो ये आप देख सकते हैं ये इसका डीजल फिल्टर है। तो यहाँ ऐसे दोनों डीजल फिल्टर को खोल के हम निकाल देंगे और इसके ग्लासी को अच्छे से साफ करेंगे। दोस्तों, यहाँ इसका ओरिंग भी ख़राब हो चुका है, इसे भी हम निकाल देंगे। यहाँ एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से दूसरे ओरिंग को भी निकाल देंगे, ये भी ख़राब हो चुका है। अब दोस्तों हम इसके ऑयल फिल्टर को खोलेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये इसका ऑयल फिल्टर लगा हुआ है। दोस्तों, ऑयल फिल्टर खोलने के लिए ये फैन कवर जो लगा हुआ है इसे हम खोलेंगे। तो यहाँ 12 नंबर टूल से इसके बोल्ट को खोलेंगे। इसमें दो बोल्ट लगे हुए हैं, तो ऐसे ये फैन कवर जाली निकल जाएगा। अब यहाँ हम ऑयल फिल्टर टूल से इसे खोलेंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से ऑयल फिल्टर खुल जाएगा। तो ऐसे हमें ऑयल फिल्टर को खोल लेना है।
तो दोस्तों ये हमारा ऑयल फ़िल्टर खुल गया है। हाँ तो दोस्तों यहाँ हमने engine oil, diesel filter, air filter, oil filter सभी को खोल लिया है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं हमने जॉन डियर का ओरिजिनल पार्ट्स मंगा लिया है। ये इसका डीजल फ़िल्टर है, ये दो पीस इसमें डीजल फ़िल्टर लगेंगे। और ये इसका ऑयल फ़िल्टर है, इसका एम आर पी तीन सौ चालीस रुपये है। और दोस्तों ये कूलेंट है, ये एक लीटर में है, इसका एम आर पी एक सौ तिरानवे रुपये है। और दोस्तों ये इसका हाइड्रोलिक फ़िल्टर है, तो ये आप देख सकते हैं इसकी एम आर पी सात सौ सड़सठ रुपये है। और दोस्तों ये इंजन ऑयल है, साढ़े छः लीटर की बाल्टी है। और दोस्तों इसकी एम आर पी दो हज़ार तेईस रुपये है। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसके डीजल फ़िल्टर को लगाते हैं। तो ये कॉयल डीजल फ़िल्टर है, तो दोस्तों इसको हमें ऐसे लगाना है। और दोस्तों ये लंबा वाला डीजल फ़िल्टर है, इसे आप किसी भी तरफ लगा सकते हैं, इसमें उल्टा सीधा नहीं होता है। अब यहाँ दोस्तों हम इसके डीजल फ़िल्टर ओरिंग को लगाएंगे। तो यहाँ ऐसे ओरिंग को बैठा लेना है। तो दोस्तों यहाँ इसका जो ये बोल्ट लगा हुआ है, इस दोनों बोल्ट से डीजल लीक हो रहा था। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें एक बारह नंबर एल्युमिनियम वाशर लगा हुआ है, तो इस वाशर को हम नया लगाएंगे। तो हम इसके दोनों वाशर को निकाल देंगे। ये पुराना वाला हमने निकाल दिया है, ये नया वाला एल्युमिनियम वाशर है, इसे लगा लेते हैं। और दोस्तों ये वाला जो लंबा वाला डीजल फिल्टर है, इसे हमें पहले लगाना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से डीजल सप्लाई होके सबसे पहले इसी में आएगा। तो ये हमारा प्राइमरी फिल्टर है। यहाँ दूसरे फिल्टर में भी ओरिंग लगा लेते हैं। और दोस्तों ये हमारा सेकेंडरी डीजल फिल्टर है, तो इसे हम दूसरे नंबर में लगाएंगे। और दोस्तों इसके बोल्ट को हम टाइट करेंगे। तो यहाँ हमें दूसरे फिल्टर को लूज रखना है और पहले फिल्टर को हम टाइट कर देंगे। अब यहाँ इस हैंड प्राइमर से हम पंप करेंगे। ऐसे हमें पंप करना है और इसके फिल्टर से एयर बाहर निकल जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ डीजल आने लगा। तो यहाँ जब अच्छे से डीजल आ जाए तो यहाँ आप देख सकते हैं अच्छे से डीजल आ गया। अब इसे हम टाइट कर देंगे। तो ये हमारा डीजल फिल्टर यहाँ कंप्लीट हो गया। अब इसे थोड़ा और पंप दे के बंद कर देंगे। तो यहाँ इसे हमें टाइट कर देना है। अब दोस्तों इसके हम ऑयल फिल्टर को लगाएंगे। तो ऑयल फिल्टर लगाने से पहले इसके ओरिंग पर हम ऑयल लगा देंगे, तो इससे क्या है कि खोलने में आसानी होगी। और दोस्तों जहां हमें ऑयल फिल्टर लगाना है इसके बॉडी को अच्छे से साफ़ कर देंगे। तो यहाँ हमें अच्छे से साफ़ कर लेना है और नए वाले ऑयल फिल्टर को यहाँ ऐसे लगा देंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसे भी लगाना बहुत ही आसान है। और इसे हल्का टाइट कर देंगे, इसे बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है। तो ये हमारा ऑयल फिल्टर टाइट हो गया। अब दोस्तों इसके जाली को हम लगा देंगे। यहाँ ये जो कवर लगा हुआ है इसे टाइट कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ इसके एयर फिल्टर को लगा लेते हैं। तो यहाँ हमने छोटे वाले एयर फिल्टर को लगा दिया है। अब इस बड़े वाले को यहाँ ऐसे ऊपर से लगाएंगे और इसके ऊपर वाले कैप को भी हम लगा देंगे। तो इसे हमें ऐसे लगा लेना है। तो यहाँ ये हमारा एयर फिल्टर कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों हम इसके चेम्बर के बोल्ट को टाइट कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ ऐसे हमें टाइट कर लेना है। इस बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ हम इसके गेज को बाहर निकाल देंगे। यहाँ ये इसका गेज लगा हुआ है। और दोस्तों यहाँ इंजन के सबसे ऊपर वाले भाग में टैपिट कवर लगा हुआ है। यहाँ ये इसका ऑयल कैप है। इस ऑयल कैप को हम खोलेंगे। इस कैप को खोल लेना है और यहाँ से हम पूरे इंजन ऑयल को डाल देंगे।
तो दोस्तों, यहाँ हमने इंजन ऑयल को डाल लिया है। अब इसके ऑयल कैप को हम टाइट कर देंगे। तो दोस्तों, यहाँ हमारा इंजन ऑयल का सर्विस पूरा हो चुका है। अब हम इसमें कूलेंट को डालेंगे। यहाँ कूलेंट हमारा कम है, तो ये जो आप निशान देख रहे हैं यहाँ तक कूलेंट को होना चाहिए। तो यहाँ तक कूलेंट को हम भर लेते हैं। ये हमारा निशान तक कूलेंट भर चुका है। दोस्तों, एक बात और ध्यान रखिए, इस रेडिएटर के ढक्कन को भी खोल के चेक करना ज़रूरी है कि यहाँ हमारा कूलेंट भरा हुआ है कि नहीं। तो यहाँ कूलेंट हमारा भरा है, इसे भी चेक करना चाहिए। अब दोस्तों, हम इसके हाइड्रोलिक फ़िल्टर को बदलेंगे। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ इसका हाइड्रोलिक फ़िल्टर लगा हुआ है। इस हाइड्रोलिक फ़िल्टर को भी हम ऑयल फ़िल्टर टूल से खोल लेंगे। तो यहाँ ऐसे हमें ऑयल फ़िल्टर को खोल लेना है। अब इसमें हम नए वाले ऑयल फ़िल्टर को लगा देंगे। तो जैसे हमने ऑयल फ़िल्टर को चेंज किया है, वैसे ही हम इसके हाइड्रोलिक फ़िल्टर को चेंज कर लेंगे। अब दोस्तों, यहाँ हमारा सर्विस पूरा हो चुका है। अब हम ट्रैक्टर को स्टार्ट करके चेक करेंगे। तो यहाँ ट्रैक्टर को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका आवाज़ बहुत ही अच्छा है। और हमें इस ऑयल फिल्टर को भी चेक करना होता है। ट्रैक्टर स्टार्ट करने के बाद इसे चेक कर लेना चाहिए कि कहीं हमारा ऑयल फिल्टर लीकेज तो नहीं है। तो यहाँ ऑयल फिल्टर बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल धुआँ नहीं है।
प्रेस करा।
ये ट्रैक्टर बिल्कुल ओके हो चुका है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।